इसे महाराज की मौजा ही समझिए कि वे अपने को कहीं भी प्रकट कर देते। वे इस कार्य को ऐसे कौशल से करते कि यह एक सामान्य आश्चर्य की बात बनकर रह जाती। साधारण लोग इससे भ्रमित होते ते ही थे, साधु सन्यासियों को भी मतिभ्रम हो जाता था। स्वामी विजयानंद नाम से जाने गए डा ए जे वेंट्रोब अपनी पुस्तक in the steps of yogi में ऐसी ही एक घटना का उल्लेख करते हैं। प्रयाग में कुंभ का मेला चल रहा था। वहां किसी आश्रम के सन्यासी गंगा के किनारे एक रात विभिन्न विषयों पर वार्ता कर रहे थे। इस प्रकार बाबा नीब करौरी पर भी वार्ताविद होने लगी। एक साधु ने कहा कि बाबा की गति सर्वत्र है, उनमें ऐसी शक्ति है कि वे कहीं भी हों बुलाते ही प्रकट होने जाते हैं। इसमें बड़ा वाद विवाद खड़ा हो गया। लोग इस सत्य को मानने के लिए तैयार न थे। उनका कहना था कि जिसने भी शरीर धारण कर रखा है उसे एक स्थान से दूसरे स्थान में पहुंचने के लिए समय चाहिए। इस विवाद को व्यर्थ बताते हुए एक साधु ने कहा कि यदि बाबा पुकार पर उपस्थित हो जाते हैं तो बात सत्य है, अन्यथा झूठ। इस पर एक साधु ने बाहर खड़े होकर जोर से उन्हें पुकारा। जब वह कई बार आवाज लगा चुका तो उसे ये देखकर आश्चर्य हुआ कि बाबा उसके पास ही किसी व्यक्ति से बातें कर रहे थे।